Hello, welcome to the Chaman chess club. आज हम देखेंगे full Stonewall defence, Stonewall attack, Stonewall opening, जो भी बोला जाता है, हम इसे आज फुल सीखेंगे। मैं मेरे क्लब में प्लेयर्स को यही बोलता हूँ कि यार ऐसी तरह की ओपनिंग सीखो, स्टोन वॉल सीखो, है ना, पॉन्जियानी सीखो। तो इन ओपनिंग में क्या एक एडवांटेज मिलता है दूसरी ओपनिंग से? तो उसका आंसर है नहीं, बट ये वाली ओपनिंग्स ना बाकी प्लेयर्स को नहीं पता है। बहुत ज़्यादा हाई रेटेड प्लेयर मैं जानता हूँ जिनको Stonewall defense बस पता है कि ऐसे ओपनिंग होती है, लेकिन उनको आती नहीं है खेलना। तो यार ऐसे ओपनिंग खेलो जो जो दूसरे लोगों को बिल्कुल नहीं पता हो, तो उसमें ही आपका विनिंग रेट, आपको एक एज मिलेगी, बढ़ जाता है, है ना। तो ऐसी ओपनिंग्स खेलो। स्टोन वॉल को स्टार्ट करते हैं डी फोर से। तो आप इसको ना सी थ्री से और किसी से भी स्टार्ट कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, है ना। स्टोन वॉल में यही खास बात है कि आपने बहुत सारी तरह से ये ओपनिंग स्टार्ट कर सकते हो। सेकंड खास बात यह है कि आप ब्लैक से भी खेल सकते हो, वाइट से भी। वाइट के लिए बता रहा हूँ, ब्लैक के लिए भी बताऊँगा बाद में, ठीक है। तो अभी डी फोर, तो जैसे ब्लैक खेलेगा डी फाइव फॉर एग्जांपल, तो आपको क्या खेलना है ई थ्री। तो स्टोन वॉल में आप बोलोगे कि ब्लैक बिशप बंद हो गया तो एक ही डिसएडवांटेज है, तो इसका आंसर फिक्स नहीं है कि ये डिसएडवांटेज है कि यार एडवांटेज है, क्योंकि ना ये फ्यूचर में बिशप के लिए अच्छे रास्ते निकलते हैं ब्लैक बिशप के लिए, लेकिन अभी तो बंद है, अभी तो डिसएडवांटेज है, लेकिन फ्यूचर में एक इसके लिए हम देखेंगे कि कहाँ से ये ब्लैक बिशप हमें निकालना है। फिर जैसे ब्लैक करेगा नाइट टू एफ सिक्स, तो स्टोन वॉल में आपको कर देना है बिशप टू डी थ्री, या फिर आपको बिशप टू डी थ्री के बजाय आपको करना है सी थ्री, है ना। और एक और थर्ड मूव में थर्ड मूव है वो है एफ फोर। तो इन तीनों में से एक करना है। तो जैसे मैंने अभी बिशप किया, वो नाइट करेगा, तो आप क्या कर सकते हो, आपको कर सकते हो अब एफ फोर। ब्लैक के लिए एक मूव वो हो सकती है, अच्छी मूव है ई सिक्स, तो आप करोगे सी थ्री। तो यहाँ आप देखिए स्टोन वॉल का फॉर्मेशन यही है। फॉर्मेशन आप देखें तो चार ये वाले पीसेस, एक ये C three, D four, E three और एफ फोर, ये मिलके बनाते हैं स्टोन वॉल। तो स्टोन वॉल में ये होता है कि आप ना ब्लैक, अगर आप वाइट की तरफ से खेल रहे हो ना तो ब्लैक लाइंस पे आपका बहुत स्ट्रॉन्ग कंट्रोल रहता है, लेकिन वाइट आपका थोड़ा सा वीक होता है और उसका ब्लैक वीक होता है सामने वाले का। आगे चल के आपको समझ में आएगा कैसे, है ना। तो आप देखिए यहाँ आपका ई फाइव ब्लॉक, जो ई फाइव ब्लॉक है कितना स्ट्रॉन्ग है। तो जैसे ब्लैक करेगा, जैसे बिशप टू डी सिक्स, तो आप कर दोगे नाइट।
या फिर आप ये वाला नाइट भी कर सकते हो यहाँ। तो ब्लैक बिशप को यहाँ निकालने का कोई मतलब बनता नहीं है, रास्ता रोकेगा दूसरे का भी, तो अभी रखे रहने दो। तो हम इधर नाइट निकालेंगे। ये नाइट क्यों निकलेगा कि फ्यूचर में ये वाला नाइट यहाँ आके बैठ सकता है। अगर जैसे मान लीजिए आपने ये वाला नाइट किया, उन्होंने ये किया, आपने किल किया, वो किल कर देगा, और बाद में जैसे कहीं भी आपने किया तो वो दो पीस आगे कर देगा। तो इस केस में इसलिए मैं बोलता हूँ कि पहले ये वाला नाइट यहाँ रखिए, तो आपका जो ई फोर ब्लॉक है ना वो ना आपका डिफेंड अच्छे से हो जाएगा, एक बिशप एक नाइट से। सेकंड थिंग, आपका ई फाइव ब्लॉक बहुत स्ट्रॉन्ग है, वहाँ आपको कैसे भी करके नाइट पहुँचाना है। तो यही होता है स्टोन वॉल का मेन फॉर्मेशन। जैसे उन्होंने, अब हम थोड़ा सा गेम आगे देखेंगे, हम थोड़ी सी अब लाइंस देखेंगे। तो उन्होंने कैसल किया, आपने किया नाइट टू एफ थ्री, और क्या मूव हो सकती है ब्लैक की, बिशप हो सकती है। तो अब आपको यहाँ ये वाला नाइट यहाँ रख देना, यही है बेसिक स्टोन वॉल का। तो यहाँ आप अगर नाइट रख देते हो तो वो किल करेगा, तो किससे, बिशप ओ नाइट से तो किल करेगा नहीं, नहीं तो उसका तो ये ट्रैप हो जाएगा, एक ना एक चीज़ उसको देना होगा। तो नाइट से वो किल नहीं करेगा, बिशप से किल करेगा, तो सेंटर आपका बहुत स्ट्रॉन्ग कंट्रोल होगा। और इसमें ख़ास बात एक ये हो जाती है कि जैसे यहाँ यह बहुत डेंजर अटैक जाता है, क्वीन से यहाँ पूरा ओपन लाइन से अटैक जाता है, और ना जैसे ही आपने कैसल किया हाथी यहाँ डायरेक्ट आपका ये निकलेगा और यहाँ से यहाँ सॉरी यहाँ और यहाँ डायरेक्ट अटैक कर सकता है।
सकते हैं। जैसे ही ब्लैक ये भी कर सकता है, ब्लैक के पास एक अच्छा मूव है ये, तो मैं इसमें बोलूँगा बिशप को बचाने के बजाय इसको मरने दीजिए, कोई इसमें नुकसान वाली बात नहीं है। क्योंकि जैसे वो ना फ्यूचर में जैसे आप ये करोगे तो आपके पास इधर दो है कि आप अपना क्वीन से बिशप को बचा सकते हो, वो भी अच्छा है। मैं ये रिकमेंड करूँगा कि अपना डेवलपमेंट जारी रखिए, ये नाइट यहाँ रखिए, जैसे वो किल करेगा आपने भी किल किया, तो अब आप यहाँ देखिए आपका ना ई थ्री तो कंट्रोल में है, ई थ्री तो ब्लैक बिशप के डिफेंस में आ जाएगा कुछ ही मूव्स के बाद। ई फोर भी आपके कंट्रोल में है, क्योंकि ना अब ई फोर पे वो ना अपना नाइट नहीं रख सकता है। ई फाइव आपके फुल कंट्रोल में है, कैसलिंग करके आप एक अच्छा अटैक बना सकते हो, तो यहाँ आप फुल एडवांटेज में हो। जैसे ये किया तो अब आप फ्यूचर में क्या कर सकते हो, या तो कैसलिंग या तो ये मूव है ना, किल नहीं करेगा, किल करेगा तो मतलब बहुत पीछे हो जाएगा गेम में, क्योंकि जैसे किल किया आपने किल किया तो आपका फुल सेंटर कंट्रोल में, जैसे ही नाइट पीछे जाएगा आप अटैक कर सकते हो दूसरी तरफ से, और ये वाले जैसे आप यहाँ दूसरी तरफ बिल्कुल अटैक कर सकते हो। ये दो पीस भी आगे जा सकते हैं, ये रोक या फिर कैसलिंग करके यहाँ रोक जाएगा और निकलेगा, अटैक जाएगा, ठीक है। ये तो कभी कभार ना आपको इमीडिएट रिस्पॉन्स मिलता है सी फाइव का डायरेक्ट ही, तो उसमें आपको किल नहीं करना है, आप सिंपल ये कर दीजिए, जैसे ही वो किल करेगा आपने किल किया, नहीं किया तो ठीक है, है ना। अगर नहीं किल करेगा तो आप अपना फॉर्मेशन बनाइए, जैसे उन्होंने जैसे किल किया आपने किल किया, नाइट किया, ये किया, और फिर दूसरा नाइट जैसे निकालेगा हम कुछ, और आपको ये अपना फॉर्मेशन बना देना है, तो उसमें कुछ लॉस नहीं है। स्टोन वॉल आप और ओपनिंग के खिलाफ भी खेल सकते हो। जैसे आपने डी फोर किया, जैसे ब्लैक ने कुछ और मूव किया, जैसे जी सिक्स किया, तो उस कंडीशन में आपको सेम करना है। तो आपने अगर ना दूसरे स्टोन वॉल के बजाय और ओपनिंग भी खेल सकते हो, आपको एक एग्रेसिव भी जा सकते हो। मेरी राय तो होगी कि अगर उसने ये मूव किया तो जी सिक्स किया तो आपको दो कदम ही आगे करना चाहिए, लेकिन आपको स्टोन वॉल ही खेलना सिखाना है तो आप उधर स्टोन वॉल सेम तरीके से खेलेंगे। ये है, ये है और नाइट किया और आ, आपने अपना बिशप यहाँ किया, तो ये वाला पीस है ना जो कि सी थ्री, वो आप बाद में भी कर सकते हैं क्योंकि अभी बिशप पे इमीडिएट अटैक नहीं है। जैसे ये किया तो फिर आप ये कर दीजिए और कैसल, और आपने कैसल किया, एक मूव आगे ये किया, then आप अपना अटैक कर सकते हो। अब आप अपना नाइट ना ई फाइव ब्लॉक पे बिल्कुल नहीं रख सकते हो, बिल्कुल भी नहीं रख रख सकते हो। तो इस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, आपके पास एक अच्छा ऑप्शन होता है कि आप क्वीन साइड बहुत डेंजरस अटैक स्विच कर सकते हो, लेकिन उसमें थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क है, थोड़ा सा ज़्यादा आपको खेलना आना चाहिए, है ना। तो वो अगर आपको बहुत ही ज़्यादा अगर प्रोफेशनल बन चुके हो तो यहाँ से आप अटैक कर सकते हो डायरेक्टली। जैसे ही वो नाइट से मारेगा आप रुक से मारोगे क्वीन से, और एक क्वीन और इसका अटैक बहुत डेंजर अटैक बनता है, और ये नाइट भी यहाँ यहाँ से नाइट यहाँ आ जाता है। तो अभी आपका ना एक क्विक सा ना क्यू एन ए टेस्ट है, तो जल्दी से मैं बता रहा हूँ। आप जैसे ये किया, ब्लैक ने किया ये, आ, आपने किया ई थ्री, ब्लैक ने किया यहाँ सी सिक्स, आपने किया बिशप, ब्लैक ने किया नाइट, आपने किया ये टू पीस आगे। अब आप बताइए कि जैसे ब्लैक ने ये किया, तो अब पहला क्वेश्चन है आपके लिए कि आप कौन सा नाइट पहले बाहर निकालोगे। तीन ऑप्शन है आपके पास, आपको ये करोगे कि आप ये वाला नाइट करोगे कि ये। तो इसका सही आंसर है आपको करना है नाइट टू डी टू। क्यों? क्योंकि आपको फ्यूचर में जो ये वाला नाइट है ना, फ्यूचर में जो ये वाला नाइट है इसको यहाँ आने से रोकना है, तो इस कारण आपको पहले ये वाला अपना नाइट कर देना है। तो अब जैसे ब्लैक क्या करेगा, ये दो पीस तो आगे करेगा नहीं, एक। अब यहाँ देखिए कि ब्लैक का ना ब्लैक बिशप अच्छा है और आपका ना वाइट बिशप अच्छा है। अब देखिए ब्लैक अब और क्या अभी आपकी ऑप्शन है, आपने ये किया, ब्लैक यहाँ क्या करेगा समझिए, ये किया आपने दो कदम आगे किए, जैसे मैंने आपको बेसिक में बता दिया था कि आपको ये करना है, आपने ये किया एक पीस आगे, नाइट को आपने यहाँ रख दिया, then black यहाँ किल नहीं करेगा, है ना। किल किया तो आप, मैंने बता दिया कि आपकी पोजीशन बहुत ज़्यादा बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। जैसे ब्लैक कैसल करेगा और आपने भी कैसल किया, तो अभी तक आपने देखा कि हमने अभी तक ना स्टोन वॉल के ना एक बेसिक मूव सी थ्री नहीं खेली है, है ना। एक बेसिक मूव हमने सी थ्री इस वाले पॉन को अभी तक आगे नहीं किया, तो उसकी नीड हमेशा ही आपको मतलब ऐसे लकीर के फ़कीर नहीं बनना है कि एक बार सिखा दिया तो हमेशा वही करना है।
पोजीशन के हिसाब से, कंडीशन के हिसाब से आपको गेम खेलना होता है। यहाँ कोई नीड नहीं थी तो इसलिए मैंने नहीं खेला। तो जैसे ही अब जैसे ब्लैक अब ये कर रहा है, तो यहाँ आप क्या करोगे, यहाँ आपके लिए क्वेश्चन है। तो यहाँ क्वेश्चन का आंसर है कि आपको ये कर सकते हो, एक अच्छा ओपनिंग मूव है, इसलिए क्योंकि ना जैसे ही वो आगे करेगा तो उसकी पूरी ओपनिंग रद्दी हो जाएगी। आप ये पीछे करोगे, वाइट बिशप का अटैक बहुत बहुत ज़्यादा सॉलिड जाएगा। इसके बाद वाइट बिशप का कोई तोड़ नहीं है और क्वीन भी फ्यूचर में यहाँ से यहाँ जाएगी, फिर यहाँ अटैक करेगी, रुक निकलेगा, रुक भी यहाँ से यहाँ अटैक करेगा। तो ये होता है। तो ये तो ओपनिंग मतलब करेगा तो वो गया। अब कोई अच्छा प्लेयर है, उसने जैसे ये किया, उसका अब क्या मोटिव है इसके पीछे? तो उसका मोटिव है, ये आपके लिए क्वेश्चन है, उसने ये पीस क्यों किया होगा? क्योंकि उसका वाइट और ये पीस करेगा वो, है ना। अगर आप भी बैठे होगे ना, आप ये मूव करोगे, आप बी सिक्स करोगे ही करोगे। क्यों करोगे? क्योंकि आपको ना ये वाला अपना वाइट बिशप है ना, ब्लैक की तरफ से बता रहा हूँ, उसका वाइट बिशप ना फंस चुका था, उसको कहीं से निकालना था और यहाँ से वो बहुत अच्छे तरीके से निकलेगा। तो अब आपके लिए क्वेश्चन है कि अब आप क्या करोगे, ये सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, क्योंकि अब डेवलपमेंट हो चुका है, है ना, अब स्टोन वॉल बन चुका है, पूरा फॉर्मेशन बन चुका है। अब आपके लिए सबसे पहला क्वेश्चन ये है, पहला तो नहीं है लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि अब क्या करोगे। फॉर्मेशन बन गया है, अब आप समझो एंटर कर चुके हो ओपनिंग से मिडल गेम में, ओपनिंग में आप अच्छे हो चुके हो, मिडल गेम में एंटर हो, तो अब आपके लिए पहला क्वेश्चन है क्या करोगे, सोचो। तो यहाँ आपको ना, जैसे जब भी मैं ना ऐसे सिखाता हूँ ना, मैं यही बोलता हूँ कि अगर आपका फॉर्मेशन बन चुका है, अगर आपका सब पीसेस डिफेंडेड हैं, तो अब आप तब उसके बाद से आप अटैक स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ स्टोन वॉल में सबसे सबसे ख़ास बात ये होती है कि आपके किंग साइड पे अटैक नहीं होता है। मैं रिपीट कर रहा हूँ इस बात को, ध्यान से सुनना कि स्टोन वॉल में आपके किंग साइड पे अटैक नहीं होता है। आप बेझिझक किंग साइड से अटैक कर सकते हो, चाहे आपका किंग पूरा ओपन हो जाए। तो यहाँ सबसे बेस्ट मूव होती है जी फोर। अपोनेंट शॉक हो जाएगा, लेकिन आपको यही करना है क्योंकि आपका खुद का किंग पूरा ओपन है। लेकिन आप सोच के देखिए कि क्या कैसे अटैक करेगा ब्लैक की तरफ से, कि ब्लैक को अटैक के चांसेस नहीं हैं। अब उन्होंने जैसे किया बिशप टू बी सेवन, यहाँ आपके लिए एक सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, अब आप क्या करोगे? अब आपको ऑप्शन है कि आप ये दो एक पीस आगे करोगे, जिस जिसने ये सोचा है तो वो बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि अब आप फ्यूचर पॉसिबिलिटी देखिए कि ये पीस यहाँ आ सकता है ईजिली, और जैसे ही आपने कुछ जैसे ये किल किया या फिर नाइट से ही किल किया तो वो ये किल करेगा और आपका जो किंग साइड पे अटैक है बहुत वीक है अब। और सेकंड, आपका बिशप की लाइन क्लोज्ड हो जाएगी या फिर बिशप किल हो जाएगा।
है ना, और सेंटर पे कंट्रोल ब्लैक का भी हो जाएगा। तो आपको ये नहीं करना है। तो अब आपको ये एक पीस आगे नहीं करना है, आप पहले यहाँ क्वीन रख सकते हो, है ना। क्वीन एक यहाँ से भी आप रख सकते हो, लेकिन मैं बोलूँगा कि बेटर है कि यहाँ से रखिए। तो क्वीन अगर आपने यहाँ रखी तो अब ये वाला नाइट ना यहाँ नहीं आ सकता है क्योंकि उसका एक पीस ज़्यादा डाउन हो जाएगा। तो अब आप ये क्वीन आपको यहाँ रखना है। तो जैसे ही ब्लैक क्या करेगा, ब्लैक के तरफ से मैं एक अच्छा मूव बता दे रहा हूँ कि वो होता है ए फाइव। ए फाइव भी होता है, या फिर उन्होंने क्वीन यहाँ रख दी, या फिर ये किया, मतलब ब्लैक ना अब किंग साइड पे अटैक नहीं करेगा, सिंपली है, है ना। तो वो या तो ये कर सकता है, ये भी अच्छा मूव है ये। उस अब आपका एक और क्वेश्चन कि ब्लैक ने क्या सोचा होगा, है ना। आप सामने वाले के दिमाग को पढ़िए तभी आप अच्छे प्लेयर बनोगे। ब्लैक ने क्या सोचा होगा यहाँ करने से पहले? ब्लैक ने यही सोचा होगा कि उसका वाइट बिशप ख़राब है, आपका वाइट बिशप बहुत अच्छा है, तो उसको वो ट्रेड कराने के लिए सोचा होगा। जैसे आपने कुछ ऐसे रैंडम मूव खेली तो उसने ये करेगा और आपके बिशप, वाइट बिशप जो बहुत स्ट्रॉन्ग है उससे ट्रेड कराने की सोचेगा कि मैं वाइट से वाइट बिशप हट जाए और आपका एक स्ट्रॉन्ग बिशप ख़त्म हो जाए गेम से। तो उस कंडीशन में अब आपको क्या करना है, अटैक यहाँ करना है। जैसे ही नाइट जैसे पीछे जाएगा, अब आपके लिए एक और क्वेश्चन है, अब क्या करोगे, है ना। क्वेश्चन है, रोको वीडियो और सोचो, ऐसे ही अच्छे प्लेयर बनोगे, सोचो क्या करोगे। तो यहाँ आपके लिए एक सबसे बेस्ट मूव होता है एक सेक्रीफाइस, है ना। सेक्रीफाइस हमेशा नहीं करना चाहिए, लेकिन यहाँ एक सेक्रीफाइस एक वर्थ it है, है ना, वर्थ है, क्योंकि यहाँ करोगे ना, उसने जैसे किल किया तो आप यहाँ चेक लगाओगे और उसके पास ना मूव्स कम है, और अब आपका जो कि वाइट रोक है वो यहाँ से निकल सकता है। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। आप यहाँ वाइट रोक करिए, अब जैसे भी वो ओपनिंग खेलता है, मारा पीटी करता है तो करने दीजिए। ये अच्छा, उसने ये किल किया, एक और क्वेश्चन, उसने जैसे ये पीस किल किया, आपके पास एक, अब बताइए ये पीस से किल करोगे कि ये पीस से, ये वाले बताइए। तो यहाँ बेटर होता है, वैसे दोनों पीस से कर सकते हो, अच्छा होता है, लेकिन ये पीस से करना बहुत ज़्यादा बेटर होता है। ज़्यादातर लोगों ने उल्टा समझा होगा, लेकिन इस पीस से किल करना है। इस पीस से इसलिए किल करना है क्योंकि आपकी ना ई वाली लाइन भी बाद में ना क्लियर हो गई है, वो वाली लाइन भी फुल क्लियर है फ्यूचर के लिए, है ना। जैसे उन्होंने ये कर देंगे, है ना, तो यहाँ सेक्रीफाइस अच्छे नहीं है कि ये वाला एक और, क्योंकि एक सेक्रीफाइस कर बैठे हो और मैं खेलता हर कोई नहीं होता है, तो आपने ये किया ये किया, ऑप्शन कम है अभी, है ना। तो यहाँ से लेकिन पॉसिबिलिटीज़ कम है, उसकी क्वीन भी आ सकती है डिफेंड में। तो यहाँ से ये सेक्रीफाइस एक और सही नहीं है। यहाँ एक अच्छा मूव होता है कि आप ये कर दीजिए, जैसे उन्होंने ये किया तो आप ये कर दो और अगले मूव में चेकमेट हो रहा है। जैसे किल तो कर किल करेगा तो भी चेकमेट ही है। ब्लैक की तरफ से एक बार देखेंगे तो कुछ न्यू ओपनिंग के खिलाफ देखते हैं। जैसे उन्होंने जी सिक्स किया, आपने ये दो मूव, आपको तो वैसे ही करना है, ये किया है ना। तो आपको एक और पॉसिबिलिटी है कि आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हो, कहीं से भी कर सकते हो। तो जब ये किया, उन्होंने ये किया, then आपने ये किया और नाइट निकाला, ये किया और कैसल किया। Then अब आप क्या करोगे सबसे पहले, तो यहाँ आप बोलोगे एक अच्छी पॉसिबिलिटी ये हो जाती है कि आप दो मूव आगे करो। तो यहाँ ना मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप दो मूव आगे करो, क्योंकि ना यहाँ ना ये बिशप की लाइन ना बहुत स्ट्रांग होती है, वाइट बिशप की यहाँ लाइन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। तो इसको रोकने के लिए ना एक ट्रायंगल शेप बना दीजिए ये, तो ये ज़्यादा अच्छा रहता है। तो उन्होंने जैसे ये किया तो आपके लिए ना अब ना एक पॉसिबिलिटी होती है, एक बहुत अच्छी पॉसिबिलिटी ये होती है कि फ्यूचर में, अभी नहीं फ्यूचर में, पहले अपना फॉर्मेशन बनाने के बाद आप या तो यहाँ से अटैक करने की सोचिए, क्योंकि वैसे ही बिशप रुक यहाँ कैसा होगा, यहाँ निकलेगा, वही होगा सेम। और सेकंड पॉसिबिलिटी आपके लिए ये हो जाती है कि आप सेंटर से भी ये पीसेस आगे कर सकते हैं। तो जैसे उन्होंने ये किया, आपने अभी ये नाइट की बिशप यहाँ किया, नाइट किया, तो अब आपके लिए ना एक ना ये जो परेशानी थी जो कि बिशप, उसकी ना मैं अभी ना आपको बताऊंगा कि उसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या हो सकता है। तो उसकी सॉल्यूशन ये है कि आप ये एक पीस आगे करिए, ये बिशप या तो आप यहाँ, ये वाला बिशप यहाँ भी रख सकते हैं, यहाँ भी कर सकते हैं। और एक थोड़ा एडवांस है, थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन वो बहुत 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 ज़्यादा अच्छा मूव होता है इस बिशप के लिए, उसमें लेकिन टाइम लग जाएगा। वो होता है कि आप पहले कैसल करिए, जैसे उन्होंने क्या किया, वाइट क्या कर सकते हैं यहाँ, आ, हम देखें कि ये कर दिया, तो ये आप बोलोगे वाइट ऐसा कर सकते हैं, हाँ कर सकता है, क्योंकि ई फाइव ब्लॉक उसका फिर स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और ये करते हैं प्लेयर्स। तो ये वाला अच्छा मूव है वाइट के लिए। तो आपको किल तो नहीं करना है यहाँ, आपने जैसे ये दो मूव आगे किया, then white क्या करेगा, आ, जैसे वाइट ने ये किया, तो अब आपको क्या करना है, तो यहाँ आपके लिए ना एक ना मैं बिशप की बता रहा था कि बिशप यहाँ से आप यहाँ निकाल सकते हो और कैसल के बाद यहाँ निकाल के यहाँ निकाल के यहाँ से रख दिया जाएगा। यानी कि आपने बिशप यहाँ निकाला और यहाँ किया, पहले डिफेंस में जाएगा और फ्यूचर में कैसलिंग के बाद बिशप यहाँ आएगा मिडल में और फिर फ्यूचर में यहाँ चला जाएगा। यहाँ से क्या होगा, इसका कोई इसको कोई अटैक नहीं कर पाएगा ये वाले ब्लॉक में, ये वाली लाइन बहुत स्ट्रॉन्ग में अटैक करेगा बिशप।
तो एक ये है। सेकंड वे है कि आप ना बिशप को इस तरीके से इस डायगोनल में निकाल दो, ये सिंपल वे होता है।
Stonewall defense के इस पार्ट में हम ये देखेंगे एक मैच बिटवीन अर्नेस्ट ग्रनफील्ड और ब्लैक के तरफ से खेल रहे थे कार्ल्स टोर। तो ये मैच ना कार्ल्स टोर ने कितने फोर्टीन मूव्स में ही जीत लिया स्टोनवॉल से। देखते हैं। तो पहले डी फोर किया गया, तो कार्ल्स टोर ने डच डिफेंस खेला, तो नाइट निकाला, इन्होंने भी नाइट निकाला, तो यानी स्टोनवॉल स्टार्ट नहीं हुआ था, बाद में स्टोनवॉल में उन्होंने फॉर्म कर दिया। ये किया, ये किया, ये किया और अब Stonewall defense कार्ल्स टोर ने बना दिया। इसके बाद ब्लैक वाइट ने कैसलिंग किया, ब्लैक ने ये किया, then white ने ये टू मूव्स आगे किया, ब्लैक ने ये किया, वाइट ने bishop D six, queen C two और नाइट उन्होंने यहाँ रख दिया। उन्होंने ये किया, इधर से कैसल हुआ, बिशप रखा गया, इन्होंने कार्ल्स टोर ने नाइट रखा। तो अभी तक देखिए कुछ अभी हुआ नहीं है, फोर्टीन में से आधे से ज़्यादा मूव्स तो ऐसे ही गए। आ, ये किया, तो यहाँ अब आई उन्होंने कार्ल्स टोर ने अपनी क्वीन टू एफ सिक्स रख दिया। अब देखिए कि यहाँ एक ब्लंडर कर दिया ग्रनफील्ड ने, उन्होंने एक मूव आगे कर दिया। आपके लिए आप वीडियो रोकिए, टाइम लीजिए, देखिए क्या उन्होंने ब्लंडर किया। कार्ल्स टोर ने ये किल किया, जैसे ही उन्होंने ये किल किया उन्होंने एक चेक लगाया। अब चेक लगाने के बाद ये किंग यहाँ गए और कोई रास्ता नहीं था, यहाँ से चेक लगा, यहाँ गया और यहाँ से चेक लगा और वाइट ने रिज़ाइन कर दिया। क्यों? क्योंकि अब और कोई किंग कहीं जा नहीं सकता है और अब बिशप यहाँ रखेंगे तो वो एक मूव में चेकमेट हो जाएगा। तो ये है Stonewall defense के पार्ट वन का एंड। इसको घर में प्रैक्टिस करो ना, है ना, दोस्तों के साथ खेलो, प्रैक्टिस करो, तभी तो अच्छे प्लेयर बनोगे और फिर मज़ा भी आएगा। अगर जीतोगे, है ना, कुछ न्यू सीखोगे तो उसके बाद इंजॉय भी करोगे। प्रैक्टिस करिए और ओपनिंग आएंगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, न्यू चैनल है, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।